Hello and welcome to all dear students. कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे और अपनी प्रिपरेशन अच्छे से कर रहे होंगे। आज का ये session आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, उन बच्चों के लिए स्पेशली जो लोग अब इस साल अपने ग्रेजुएशन को कंप्लीट कर रहे हैं और आने वाले समय में ये सोच रहे हैं कि अब मैं आगे क्या करूं, जिनके दिमाग में बहुत सारे पसोपेश हैं, सोच रहे हैं कि अभी गवर्नमेंट जॉब की तरफ जाएं या फिर सरकारी नौकरी देखें, सरकारी नौकरी देखें तो क्या देख सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं, एक समय था 2013-14 तक, 14-15 तक, जब बहुत सारी वैकेंसीज बैंक में निकलती थी और हर 10 साल के अंतराल में अगर आप देखें तो वो समय वापस आता है। यानी आने वाला ये जो साल है 2023, 24, 25, इसमें आप ढेर सारी वैकेंसीज देखोगे क्योंकि बल्क में रिक्रूटमेंट होते हैं, बल्क में रिटायरमेंट होता है, तो जगह खाली होती है। तो ये हर 10 साल बाद आपको ये चेन प्रोसेस मिलेगा। इस साल उम्मीद है कि हर एक बैंक एग्जामिनेशन में आप ज़्यादा वैकेंसीज देखेंगे और आने वाले 2024 में उससे भी ज़्यादा आप देख सकते हैं। तो कैसे इसकी तैयारी की जाए? बैंकिंग एग्जामिनेशन लोगों के दिमाग में फिट हो गया है कि काफ़ी टफ हो गया है निकालना, जो कि समय के साथ जो लोग इस परिवर्तन को देख पाए हैं कि पहले बैंक एग्जाम क्या था, अब क्या है, जिसमें मैं खुद एक उसका साक्षी हूं, क्योंकि मैं 2014 से अब लेकर यहाँ करीबन 2023 यानी 9 साल हो गए हैं, जिसमें खुद भी Bank Exams दिए, निकाले, और अपने जो अनुभव से मैं बता सकता हूँ वो ये है कि जो 2015-14 में जब प्रीलिम्स मेंस नहीं था तब, और 2023 की अगर बात करें तो कुछ एक आध क्वेश्चन को छोड़ के कोई भी ऐसा पैटर्न में ड्रास्टिक चेंज नहीं है बैंकिंग के कि कहा जाए कि पेपर बिल्कुल ही बदल गया है। सेम पैटर्न है, सेम तरीका है। हो सकता है कि थोड़े सवाल ज़्यादा लेंदी हो गए हों, थोड़े सवाल और टफ हो गए हों, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है कि 2014 में तो सर हलवा आता था और अब तो सर उसमें पता नहीं गाजर का हलवा बनाने लगे हैं कि इतना समय लग रहा है, पहले तो 2 मिनट में हलवा बन जाता था वो आटे वाला। ऐसा नहीं है, अभी भी और तब भी, भी वैसा ही बैंकिंग का पेपर था। कुछ चीज़ें ऊपर नीचे हैं वो बिल्कुल एक्सेप्टेड है और समय के साथ उतना होना चाहिए क्योंकि बच्चे बढ़ते चले गए, वैकेंसीज घटती चली गई। लेकिन ये रिवर्स होगा, अब बच्चे जो हैं वो तो होंगे ही, लेकिन वैकेंसी अब बढ़ेगी। तो इससे क्या होगा कि पेपर का थोड़ा सा पैटर्न भी बदल सकता है। आसान क्वेश्चन प्रीलिम्स में आप देख सकते हो हो रहा है इस साल, जो 2022 के एंड में पेपर हुए उनमें देखने को मिला भी। अच्छा, अगर आप कंप्लीट प्रिपरेशन strategy को अगर मेरी, मेरे नज़र से देखें, एक स्टूडेंट के नज़र से देखें, तो क्या होना चाहिए मैं आपको बताता हूँ। बड़ी सिंपल है। इसको आप ऐसे एक टूर्नामेंट समझो कि आप एक वर्ल्ड कप खेल रहे हो जिसमें कई टीम्स आपसे लड़ने वाली हैं। ऐसा कुछ है पूरा आपका ये banking exams, क्योंकि एक एग्जाम निकाल कर आप डायरेक्ट तो जाओगे नहीं, और कहीं भी एक जगह फेल हुए तो नॉकआउट है, फेल तो फेल, प्रीलिम्स में गए तो प्रीलिम्स में गए, मेंस में गए तो मेंस में गए। तो आपको हर एक मैच जीतना है, यानी कि आपको अपोनेंट समझने पड़ेंगे। अपोनेंट्स कौन-कौन हैं आपके, प्रीलिम्स, मेंस, रिटन टेस्ट है जिसमें आप ऐसे राइटिंग, लेटर राइटिंग लिखेंगे, फिर इंटरव्यू, हर एक चीज़ अलग-अलग है, हर चीज़ का अपना एक पैरामीटर है, वो सभी चीज़ को जानना है, उसके पैटर्न को समझना है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है Final year students के बच्चे जो मेरे को देख रहे हैं इस समय, उनको मैं बताऊं कि आपको ये समझना होगा कि आप ब्रेक डाउन करके पढ़ाई शुरू करेंगे। अगर आपने मन बनाया है कि भाई मुझे banking exams निकालना है तो ब्रेक डाउन कीजिए इसको पार्ट्स में। आप प्रीलिम्स को देखिए, उसके सिलेबस को देखिए, मेंस में फिर क्या आया है पिछले सालों में उसको एक बार कवर कीजिए, रिटन टेस्ट जो हुआ है उसमें किस तरीके के ऐसे राइटिंग, लेटर राइटिंग के क्वेश्चंस बनते हैं वो देखिए। फिर इंटरव्यू में बहुत सारे ऐसे मॉक इंटरव्यूज आपको मिल जाएंगे लाइव यूट्यूब चैनल्स पे, वहाँ पर आप जाकर देख सकते हो किस तरीके से क्वेश्चंस बनते हैं। वहाँ ब्रेक डाउन करके एक एक चीज़ को फॉलो कीजिए, पहले समझने की कोशिश कीजिए। एकदम से पहले दिन ज्ञानी नहीं बन सकता कोई, पहले समझिए है क्या, पैटर्न क्या है। तो उस लिए आपको एग्जामिनेशन का पैटर्न जानना है। तो मैंने थोड़ा बहुत उसको एक तरीके से डिफाइन करने की कोशिश की है कि भाई अगर प्रीलिम्स एग्जाम में बैठ रहे हो तो तीन सब्जेक्ट आपको आने चाहिए। आपको इंग्लिश लैंग्वेज, देखिए इंग्लिश लैंग्वेज आनी चाहिए, बहुत ज़्यादा ग्रामेटिकल चीज़ें नहीं आएंगी, पर लैंग्वेज पे कमांड होना चाहिए। मैं बताऊंगा उसके लिए क्या करना है आपको। क्यूए आपको आना चाहिए, मतलब मैथ्स के क्वेश्चंस जो कैलकुलेटिव क्वेश्चंस होते हैं वो आना चाहिए। रीजनिंग के क्वेश्चंस सॉल्व करने आने चाहिए। रीजनिंग का क्या क्वेश्चन बनता है, कैसा बनता है, आपको वो भी बताऊंगा मैं। तो देख रहे हो आप कि आपको इंग्लिश के तीस, पैंतीस और <coughs> पैंतीस क्वेश्चन क्यूए और रीजनिंग के मिल रहे हैं। यानी कुल मिला के अगर आप देखें तो सौ सवाल हैं सौ नंबर के जो आपको प्रीलिम्स में मिलते हैं। टोटल आपको घंटा भर का समय मिलता है और अगर देखें बाइफरकेट करके तो ट्वेंटी मिनट्स ईच है यहाँ, यानी अगर आप ध्यान दें तो एक मिनट से कम का समय आपको क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए मिलेगा। यानी स्पीड अच्छी होनी चाहिए, एक्यूरेसी होनी चाहिए आपके पास, क्योंकि पांच ऑप्शंस होते हैं, तो कंसेप्ट बहुत बढ़िया होना चाहिए, उससे शॉर्टकट्स आने चाहिए आपको, ठीक है। तो ये एक यहाँ से बात समझ में आ रही है, प्रीलिम्स का कंक्लूजन ये निकलता है कि भाई अच्छा अच्छा ऐसा नहीं है कि अगर सौ नंबर है तो सौ में आप चालीस स्कोर करेंगे तो पार पार हो जाएंगे। कट ऑफ पैंसठ से सत्तर के बीच में कट ऑफ जाने लगा है। तो ये लाइन देखिए आप, इतना एक्यूरेसी के साथ नंबर ले आना पड़ेगा आपको। तो इस स्पीड बहुत अच्छी बनानी है। ये कैसे होगा मैं आपको वो भी बताऊंगा।
तो ये सारी बातें मैंने बताई दी। भैया इसमें एक और चीज़ है जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि निगेटिव मार्किंग होती है और पांच ऑप्शंस होते हैं। तो प्रॉब्लम क्या है कि अगर आपने कहीं जय माता दी कंसेप्ट से आंसर लगाया, मान लीजिए आपने टिक किया, तो इसका सही होने का चांस कितना है, point two percent, two twenty percent आप कह लीजिए, या फिर ट्वेंटी परसेंटेज में लेते हैं, पॉइंट छोड़ दीजिए, ट्वेंटी परसेंट सही हो जाएगा और एटी परसेंट चांस है कि क्या हो जाए, गलत हो जाए। तो आप देख रहे हो दस सवाल ऐसे आप लगा रहे हो तो देखिए दस में आठ गलत होगा, दो सही होगा, तो दो सही होगा तो दो नंबर और दो गलत हुआ तो दो नंबर, माइनस हो गया तो जीरो। तो तुक्का लगाओगे तो बहुत अच्छा दिन रहा तो जीरो नंबर आएंगे, और अगर बहुत बुरा दिन रहा तो, तो माइनस में चले जाओगे आप। इसलिए एक्यूरेसी बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर है, नंबर काटे जाते हैं यहाँ पर, इसलिए इससे भी बचना होगा आपको, इस बात का ध्यान रहे। मेंस में आप बैठ रहे हो तो सब्जेक्ट एक बढ़ जाता है और वो है जनरल इकोनॉमी फिनेंशियल अवेयरनेस। बढ़िया टॉपिक है, ढेर सारी चीज़ें आपसे यहाँ पूछ ली जाती हैं और अच्छी चीज़ें डेप्थ में करंट अफेयर्स भी है, इंक्लूड कर लेना, बहुत प्यारा पेपर होता है इसका। तो 40 सवाल 40 मिनट, 40 क्वेश्चन, 40 मार्क्स के 35 मिनट मिलते हैं सॉल्व करने के लिए। वहीं बात करें मैथ में तो सिर्फ अब डीआई और इंटरप्रिटेशन, डेटा इंटरप्रिटेशन और डेटा एनालिसिस के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। 35 सवाल 60 मिनट, 60 मार्क्स सॉरी, और 45 मिनट, आप समझ सकते हो लेवल ऑफ सवाल। एक मिनट से जहाँ टाइम ज़्यादा मिले किसी सवाल में अच्छे प्रश्न पूछे जाते हैं, मज़ा आ जाएगा आपको सॉल्व करने में। इंग्लिश के 35 सवाल 40 नंबर के 40 मिनट में, एक से ज़्यादा मिनट अच्छे क्वेश्चंस मिलेंगे इंग्लिश के। 45 सवाल 60 नंबर के 60 मिनट, फिर एक से ज़्यादा मिनट। अगर आप देखो तो मेंस पेपर के लेवल में काफ़ी बदलाव आता है। प्रीलिम्स बिल्कुल एक फ्लैट लेवल का पेपर होता है, मतलब ईजी टू मॉडरेट, और यहीं जहाँ मेंस में घुसते हो सब कुछ हाई लेवल पे चला जाता है। तो उसकी तैयारी के लिए और क्या क्या एक्स्ट्रा एडिशन करना है, कैसे अलग चलना पड़ेगा आपको बाकियों से ताकि आप अच्छा स्कोर कर पाएँ, वो जानने की कोशिश करेंगे हम। तो इसके बाद डिस्क्रिप्टिव राइटिंग है, जिसमें आपको एसे लेटर राइटिंग के क्वेश्चंस कई पेपर में पूछे जाते हैं। इंटरव्यू में आपको पैनल से बहुत सारे बैंकिंग रिलेटेड सवाल पूछे जाएंगे और कॉमन सवाल भी पूछे जाएंगे आपसे। तो ये हुआ तो पूरा पेपर का एक पैटर्न, मतलब अगर देखें तो चार पड़ाव हैं जिसको पार करना है। इसके बाद अगर बात करें क्यूए के लिए क्या तरीका होगा, तो मैं हमेशा कहता हूँ क्यूए में जो सबसे पहली चीज़ आनी चाहिए थी आपको, वो आनी चाहिए cube square plus plus table. Table भैया तीस तक याद करके बैठ जाओ, नहीं बीस तक याद है बहुत बढ़िया, तीस तक जाओ, क्योंकि अगर ये तीन चीज़ नहीं पता आप बाहर हो, गेम से ही बाहर हो। आपको ये करना पड़ेगा अगर अच्छा स्कोर करना है तो। आप किसी मैथ के टीचर से भी पूछ लेना, एक ही लाइन है। टेबल आनी चाहिए भाई तीस तक, स्क्वायर्स कम से कम तीस तक पता हो, क्यूब कम से कम बीस तक पता हो, इससे कम पे कोई बात नहीं।
इतना आना चाहिए, बेसिक चीज़ है। इसके बाद आप शॉर्ट ट्रिक्स पे जाओ, क्वेश्चन सॉल्व करोगे शॉर्ट ट्रिक्स आएगा, बेसिक्स पढ़ो, जितना हो सके बेसिक समझो तो शॉर्ट ट्रिक का रास्ता खुलता है, क्योंकि शॉर्ट ट्रिक बेसिक से ही बनता है, है ना। पेन पेपर का इस्तेमाल कब कम होगा, जब आपको ये तीन चीज़ आती रहेंगी, कैलकुलेशन माइंड में करना सीख जाओगे तो, बट ऑब्वियसली है कम आपको काम पड़ेगा कलम और पेपर का, और जितना कम लिखोगे उतना समय बचेगा। और इसके लिए वो मेंटल कैलकुलेशन स्किल तभी काम आएगी जब ये होगा। और ये अगर आपको आ गई मेंटल कैलकुलेशन, मेरे एक मैथ्स के फ्रेंड है, मैथ्स फैकल्टी हैं वो, उनका समझ लो कि वो चार डिजिट का मल्टीप्लिकेशन कर लिया करते थे दिमाग में। तो मैंने उनको ही देखा है चार डिजिट का मल्टीप्लिकेशन चार डिजिट के नंबर से दिमाग में करते हुए। मैं नहीं कर पाया आज तक, उन्होंने कर लिया था। और वो सिर्फ यही कहते थे सर ये मेंटल कैलकुलेशन है। मैं आज तक समझा नहीं उनकी वो बात, क्योंकि भाई हम रीजनिंग हम रीजनिंग वाले लोग मेंटल स्किल में ये समझ में आता है कि भाई कैसे किस चीज़ को हम एनालाइज कर पाए। कैलकुलेशन उनकी एक बस की बात थी। और ढेर सारा प्रैक्टिस यार, जितना प्रैक्टिस करोगे, math is all about practice, तो जितना प्रैक्टिस करते चले जाएंगे उतना आप स्पीड बढ़ाते चले जाएंगे। मेरे रीजनिंग की बात करेंगे तो पहले तो आप सारे टॉपिक्स कवर कीजिए, आसान वाले टॉपिक्स पे कमांड बनाइए, फिर आप पजल और सिटिंग अरेंजमेंट को डेली अटेम्प्ट कीजिए, एक दो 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 तीन तीन आपकी कैपेसिटी के हिसाब से डेली सॉल्व कीजिए सिटिंग पजल, क्योंकि वही आना है। साथ ही साथ आप जब पेपर में बैठ रहे हो तो कभी भी सिटिंग पजल को दिल पे लेके मत बैठो यार मैंने तो घर में चार साल से या दो साल से या तीन साल से, और जो नए लोग हैं वो तो ज़्यादा होता है उनका एटीट्यूड, उनको लगता है मैं यार इतने दिनों से तैयारी कर रहा हूँ, वो जो जितना आप एक्सपीरियंस हो जाए उतना थोड़े से मतलब झुक जाते हो, आपको पता है कि ये सिटिंग पजल दर्दनाक चीज़ है। नए लोग थोड़े अकड़ में होते हैं, नया पेड़ अकड़ में होता है, इसलिए जल्दी गिर भी सकता है। तो आपको क्या करना है, अकड़ में नहीं, सिटिंग पजल में अगर आप फंस गए छोड़ दो, नहीं होगा वो सॉल्व अभी, बाद में ही होगा, और उसको घर पे भी सॉल्व किया जा सकता है, एग्जाम में करने की कोई ज़रूरत नहीं, स्टक होते ही छोड़िए। और हाँ, क्वेश्चंस को ध्यान से पहले पढ़ लो ताकि एक क्लियर आइडिया मिले, एकदम इंस्टिंक्टिवली आंसर आता है, ये टफ है यार, ये अभी नहीं कर सकते, छोड़ दो तुरंत आप, बाद में टाइम मिलेगा तो करेंगे, अभी नहीं करेंगे, आसान वाले पहले पिक करो। रीजनिंग का तो यही सबसे बड़ा मूल मंत्र है। और इंग्लिश की बात है तो भाई पढ़ना है सिर्फ, जितना अच्छा रीडिंग स्किल्स बनाओगे आप उतना आसान हो, क्योंकि इंग्लिश बोरियत हो जाती है, पढ़ते पढ़ते लोग सोते हैं, एग्जाम में इनफैक्ट सोने लगते हैं। तो जितना अच्छा, जैसे हिंदी पढ़ोगे तो इंटरेस्ट जगह रहता है, वैसे अपनी अपनी लैंग्वेज की बात कीजिए, किसी को तमिल तमिल है तो तमिल <coughs> सॉरी तमिल में बोलते रहना अच्छा लगता है, कन्नड़ में बोलने लग बोल रहे तो वो अच्छा लग रहा है, लेकिन इंग्लिश जब अल्टरनेटिव लैंग्वेज आती है तो थोड़ा बोर फील होता है आदमी, इसलिए उस पर कमांड बनाइए, खूब पढ़िए खूब पढ़िए। मैं तो मैच, क्रिकेट मैच जब देखता हूँ तो टीवी पे चल रहा होता है, लेकिन जो उसकी कमेंट्री होती है वो मैं क्रिक इन्फो से देख रहा होता हूँ।
मैं पढ़ता रहता हूँ उसको, ताकि वो इंग्लिश पढ़ने की कैपेसिटी आपकी बढ़ती रहे और नए वर्ड्स भी सीखते हैं आप, वोकेबलरी आपकी स्ट्रांग होती है। तो और वही वही चीज़ है, देखिए सेम लाइन यहाँ पे लिखी भी है। और इंग्लिश क्विजेस भी खेला करिए, मतलब जितना क्विज करेंगे, जैसे वो पेपर में पजल्स आते हैं, उससे आपकी वोकेबलरी स्ट्रांग हो जाती है। रूट वर्ड से पढ़ना, सफिक्स प्रीफिक्स, ये रूट वर्ड से क्या होता है, बहुत सारे वोकेबलरीज को सॉल्व कर सकते हो। तो ढेर सारे और कंसेप्ट यहाँ मैम भी आपको बताई होंगी, उसका इस्तेमाल कीजिए। बाकी मेरी तरफ से दस इंपॉर्टेंट टिप्स हैं जो आपको फॉलो करने। टारगेट सेट कीजिए, उसके हिसाब से आपको पता चलेगा कि मैं बैंक ही में जाना चाहता हूँ या नहीं। सो के उठे कल नहीं बैंक में जाना है, फिर परसों एसएससी में जाना है, अच्छा रेलवे किसी ने कह दिया रेलवे। आपका टारगेट होना चाहिए बैंक है तो बैंक है, एसएससी है तो एसएससी है, रेलवे है तो रेलवे है। टारगेट सेट होना चाहिए, बैंक निकालना है मेरे को। उसके बाद आप उसके सिलेबस को खंगालिए। सिलेबस को खंगालने का सबसे अच्छा तरीका है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को सॉल्व करिए, गो थ्रू होइए, क्योंकि आप नए हैं तो आपको लगेगा यार ये मुझे नहीं आता नहीं आता, लेकिन कम से कम पता चलेगा क्या आता है। साथ ही साथ आप एक टाइम टेबल बनाइए जो आप इस्तेमाल कर पाएँ। ऐसा टाइम टेबल नहीं जिसकी आरती दिखाई जाए, ऐसा टाइम टेबल जो यूज़ किया जाए, मतलब हेक्टिक नहीं होना चाहिए। आपके लिए आपकी एक्सेप्टेंस में होना चाहिए कि मैं ये कर पाऊँगा, इतना ही मैं बना पाऊँगा, इतना ही पढ़ पाऊँगा, बस। वैसा टाइम टेबल पहले बनाओ, धीरे धीरे आपकी कैपेसिटी बढ़ेगी। इसके बाद शॉर्टकट्स, ट्रिक्स पे फोकस कीजिए। जब बेसिक कवर होने लगे तो शॉर्टकट्स भी साथ साथ पढ़िए, क्योंकि स्पीड भी बढ़ानी है, बहुत क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ते हैं प्रीलिम्स निकालने के लिए। इसके अलावा मैं वही बोला आपको कि भाई आपकी रीडिंग स्पीड बढ़ानी है, उसके लिए भी तरीका बता दिया। एक्यूरेसी और स्पीड देखिए समय के साथ आएगी, ना तो स्पीड आपको समय के साथ आ, मतलब इमीडिएटली मिलेगी, ना तो एक्यूरेसी मिलेगी। बेसिक पढ़िए, एक्यूरेसी पर ध्यान दीजिए, स्पीड आ जाएगी। दौड़ते हैं ना बच्चे, पैदा होते ही नहीं दौड़ते, समय लगता है, आपको भी समय लगेगा, टेंशन मत लेना उसके लिए। नोट्स जरूर जरूर बनाओ, शॉर्ट नोट्स बनाओ, टॉपिक वाइज नोट्स होते होने चाहिए कि ये इस चैप्टर के बीस टॉपिक हैं, पॉइंट हैं जो मुझे आने चाहिए। टीचर भी बताते रहते हैं भाई ये इंपॉर्टेंट है, लिख लो, उसको नोट्स में कन्वर्ट कर लो और रख लो अपने पास। मॉक टेस्ट देना बहुत ज़रूरी है, जितना हो सके हर दिन अगर एक दे पाओ तो बहुत अच्छी बात, नहीं तो अल्टरनेट डे पर एक टेस्ट तो ज़रूर दो आप डेली। और ऑप्शंस जय माता दी वाला कंसेप्ट मत लगाना, क्योंकि एरर होगा, वहाँ पर नहीं आता है तो छोड़ो। ठीक है, पाँच नंबर आएगा, लेकिन वो पाँच नंबर जब आएगा एग्जाम में, मान लीजिए आपने पाँच सवाल लगाए, मेन एग्जाम में बैठे हैं, पाँच क्वेश्चन लगाए और पाँच नंबर आए, आपको पता है आपको एक बात का दुख रहेगा कि अच्छा मेरा पेपर खराब गया है, लेकिन एक बात की खुशी रहेगी और आप प्राउड फील करोगे कि पांचों के पांचों सही थे। ये फीलिंग आती है अंदर से एक पॉजिटिव कि हाँ यार रास्ता सही है। लेकिन आप सौ सवाल लगा के आए और आपके चालीस नंबर आए, आप नंबर तो ज़्यादा पा गए हो, लेकिन आपके मन में एक संकोच रहे, यार इतना गलत करके आया मैं, ये तुक्का ही लगाया सब कुछ तो लग रहा है। तो आपके सही होने वाले सवाल में भी आपका मनोविज्ञान आपको पीछे ढकेल देगा। तो इसलिए तुक्केबाजी से बचें, जितना आता है उतना कॉन्फिडेंस बड़ा अच्छा बनता है। उसके बाद मैंने ये देखा है, जब मैं भी एक बार दो बार फेल हुआ 2013-14 में, तो मुझे भी ये लगा चलो मैं एक, एक two point point two five number से रह तो गया हूँ, लेकिन मेरी एक्यूरेसी अच्छी है, अगले साल ज़रूर हो जाएगा। तो ये एक पॉजिटिव थॉट, वो अलग बात है चार दिन भूख नहीं लगेगी, खाना नहीं खाओगे, लेकिन एक बात रहती है कि बस अब आ गया हूँ मैं पास, अब निकल जाएगा। लेकिन यही सोचो मैं सौ सवाल लगा के बीस नंबर लाया होता तो मैं वहीं पेपर छोड़ देता, अब नहीं होगा, ये बेकार है मेरे लिए। निगेटिव थॉट्स आते हैं। इसलिए हमेशा कहता हूँ बिलीव इन योरसेल्फ, अपने ऊपर भरोसा रखिए, अपनी एबिलिटीज़ पर, अपनी काबिलियत पर भरोसा रखिए। आपसे बेहतर इस दुनिया में कोई नहीं है, इसलिए आप सुपीरियर हैं। We humans are superior species in this universe, right. इसलिए हमें अपनी काबिलियत पे भरोसा रखना है, अपने ऊपर भरोसा रखना है, ठीक है। और ये सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है जो यहाँ लिखा है, without a humble but reasonable confidence in your own power you can not be successful. भाई कॉन्फिडेंस होना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज सक्सेस बिल्कुल झक मार के आपके पास नहीं आएगी। आप बिल्कुल अगर डीमोटिवेटेड हैं, आपका कॉन्फिडेंस जीरो लेवल पे है, तो कुछ भी नहीं हो सकता। कॉन्फिडेंस बढ़ाइए। मैंने बहुत ऐसे लोगों को देखा है, मतलब क्या कह सकते हो आप, जिनको कुछ भी नहीं आता है लेकिन उनको ये कॉन्फिडेंस है कि मैं निकाल लूँगा। फर्स्ट डे से इस बात को कहते हैं सर हो जाएगा मेरा, मैं करूँगा कोशिश, मैंने तैयारी करी है और मैं और करूँगा। वो लोग बहुत सक्सेसफुल होते हैं, सिवाय इसके कि यार नहीं सर मेरे को आता तो है लेकिन हम नहीं जानते कैसे होगा, तो वो ऑलरेडी टूटे हुए हैं, उनको खुद नहीं पता है कि मेरे से होगा या नहीं। अपने ऊपर भरोसा बहुत बड़ी चीज़ है, इसको बनाइए, जीतिए अपने आप को। अपने को जीतना सबसे मुश्किल है इस दुनिया में, सबको जीत ले, अपने आप को नहीं जीत पाता आदमी। इसलिए इस पर ध्यान दीजिएगा और ऐसे काम कीजिएगा। बाकी मैंने जो strategy बताई उस पर फोकस कीजिए, उस हिसाब से इन क्लासेस को अटेंड कीजिए। आप देख सकते हैं मेरी क्लास ग्यारह और पाँच बजे डेली मिलेगी। वैसे ही मैथ्स की class, current affairs, general awareness, editorial, English की क्लास मिलेगी। आठ क्लासेस हैं पर डे, अगर आप इनसे जुड़ेंगे तो आपको बहुत फ़ायदा होगा। साथ ही साथ ही हम लोग का एप्लीकेशन है, इसको डाउनलोड कर लीजिए, यहाँ प्रैक्टिस करिए, टेस्ट दीजिए, और यहाँ Telegram Channel पे आप जुड़ सकते हैं इस नाम से, लिंक से स्कैन करके क्लास के लिंक्स और पीडीएफ्स मिलेंगी, ठीक है। तो हमसे आप कनेक्ट रहोगे। तो ये session कुल मिला के आप लोगों के लिए था जो पहली बार एग्जाम में बैठ रहे हो या फिर आप बैठ भी चुके हो तो क्या और कर सकते हो, उनके लिए भी था। तो ऐसे और सेशंस के लिए keep imbibing, we believe in you.
Keep imbibing. We believe in you.